आखिर archana gautam और शिव की लड़ाई को लेकर शिव की बहन ने मीडिया में आकर ऐसी कौन सी बातें कह डाली हैं जिसे सुनकर आप काफी ज्यादा हैरान हो जाएंगे। जी हां, 2 दिन पहले बिग बॉस के घर के अंदर shiv thakare और archana gautam के बीच हाथापाई हुई थी, जिसका असर अब शिव के परिवार तक पहुंच चुका है। उनकी बहन ने मीडिया में आकर शिव और अर्चना की लड़ाई को लेकर कुछ बड़ी बातें कह डाली हैं। इसी के साथ shiv thakare के माता पिता ने भी मीडिया में आकर कुछ ऐसी बातें कही हैं जिसे सुनकर आप काफी ज्यादा हैरान हो जाएंगे। घर के अंदर यह लड़ाई तो हुई, लेकिन अब इसका असर इनके परिवार तक पहुंच चुका है। यहां तक कि घर के अंदर जितना इनकी लड़ाई को लेकर बात नहीं हो रही है, उससे ज्यादा बातें अब घर से बाहर होने लगी हैं। ऐसे में आखिर शिव की बहन ने क्या कहा है इस लड़ाई के बारे में और किसे इस लड़ाई का जिम्मेदार ठहराया है, चलिए आपको बताते हैं। लेकिन इससे पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें। आपको बता दें कि जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि 2 दिन पहले बिग बॉस के घर के अंदर shiv thakare और archana gautam के बीच इतनी बड़ी लड़ाई हो गई थी कि archana gautam ने शिव का गला पकड़ लिया था। इसी को लेकर अब मीडिया में आकर shiv thakare की बहन ने 3 बड़ी बातें कह डाली हैं, जिसमें पहली बात उन्होंने कही कि सबसे पहले तो मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा कि बिग बॉस के घर के अंदर इतनी बड़ी लड़ाई हो सकती है। जब मुझे इस बारे में पता चला मैं काफी ज्यादा हैरान हो गई, लेकिन मुझे इतना पता है कि मेरा भाई शिव काफी ज्यादा समझदार है। वो गुस्से में आकर अपने दिमाग पर नियंत्रण बिल्कुल भी नहीं खोता है। उसे पता है कि गुस्से में आकर कहां तक बोलना है और उनकी सीमा क्या है। वो गुस्से में अपनी सीमा कभी भी पार नहीं करता है। दूसरी बात शिव की बहन ने ये कही कि जब मुझे पता चला कि घर के अंदर लड़ाई हुई है तो मुझे ये पूरा विश्वास था कि शिव इसकी शुरुआत नहीं कर सकता, और जब मैंने ये देखा कि घर के सभी सदस्य शिव की साइड हैं तो मुझे पूरा विश्वास हो गया कि ये लड़ाई archana gautam की वजह से हुई है। घर के सभी सदस्य का शिव की साइड देना, इससे ये साफ साबित हो जाता है कि इसमें शिव की बिल्कुल भी गलती नहीं है और जो कुछ भी हुआ है ये सिर्फ और सिर्फ अर्चना की वजह से हुआ है, क्योंकि वो एक ऐसी लड़की है जो घर के पहले दिन से ही लड़ाई करती हुई नजर आ रही है। वो हर मुद्दे को लेकर काफी गुस्सा हो जाती है। तीसरी बात शिव की बहन ने यह कही कि जब हमारे माता पिता को इसके बारे में पता चला तो उन्हें शिव की काफ़ी ज़्यादा फिक्र हुई। उन्होंने मुझसे पूछा कि शिव कैसा है, जिसके बाद मैंने कलर्स चैनल से कांटेक्ट किया और उनसे पूछा कि लड़ाई के बाद शिव को कुछ चोट तो नहीं आई, शिव कैसा है, जिसके जवाब में कलर्स चैनल ने जवाब दिया कि शिव बिल्कुल ठीक है, उन्हें बिल्कुल भी चोट नहीं आई है। ये 3 बातें शिव की बहन ने मीडिया में आकर कह डाली है। इससे तो ये साफ हो चुका है कि घर के अंदर जो archana gautam और shiv thakare के बीच लड़ाई हुई है, इसका असर shiv thakare के परिवार पर बहुत ज्यादा हुआ है। अब देखना ही होगा कि आगे शिव का परिवार और क्या क्या कहता हुआ नजर आता है। आप इसको लेकर के कहना चाहते हैं हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हर एक लेटेस्ट न्यूज के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।